शाम की गर्मा गर्म चाय के साथ अगर इस तरीके का करारा नाश्ता मिल जाए ना तो क्या ही बात है। ये परतदार निमकी या नमक पारे या मट्ठी जिसे कहते हैं ना, वो आप घर पर बना सकते हैं और कई महीने के लिए स्टोर भी कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बिल्कुल खस्ता करारी मठरी की रेसिपी। तो आइए फटाफट से रेसिपी देखते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने मैदा लिया है। दो कप मैदे को हम छान लेंगे। आप चाहें तो गेहूँ के आटे से भी बना सकते हैं, इतनी ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेगी। लेकिन जो बाज़ार से आती है ना, वो मैदे से बनती है, तो मैंने मैदे से बनाई है। तो यहाँ पर मैंने इसमें नमक ऐड कर दिया है और आधा छोटी चम्मच अजवाइन ली है, जो कि डाइजेशन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। हथेलियों के बीच में थोड़ा सा रगड़ लेंगे ताकि बहुत ही अच्छा फ्लेवर आए। साथ ही ऐड कर देंगे आधा छोटी चम्मच कस्तूरी मेथी और हम क्या करेंगे, फिर दो चम्मच डालेंगे इसके अंदर ऑयल और एक चम्मच जाएगा देसी घी। देसी घी से बहुत ज़्यादा खस्ते और करारी बनती हैं। अब सारी चीज़ों को कर लेंगे हम अच्छे से मिक्स। और मिक्स करने के बाद आपने क्या करना है, इसको सारी चीज़ों को ऐसे मिक्स करना है कि इस तरीके से जब आप चेक करें ना तो इसका एक बाइंडिंग आनी चाहिए, मोयन जिसे कहते हैं ना, वो आना चाहिए। तो आपने कम से कम एक से डेढ़ मिनट मिक्स करना है। ये स्टेप बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मिक्स करने के बाद थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे, बहुत कम कम पानी ऐड करते हो इसका एक सख्त सा डो लगाकर रेडी कर लें। डो जो है वो हमने आटे को इकट्ठा कर लिया है, समेट लिया है। अब इसको रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। अब मैंने एक अलग कटोरी में ना यहाँ पर दो चम्मच मैदा लिया है और यहाँ पर उसमें एक चम्मच घी और थोड़ा सा ऑयल डालकर ना एक बैटर सा बना लेंगे, जो कि बहुत ज़्यादा काम का है, जो कि हम परतदार मठरी बना रहे हैं ना उसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इससे सारी मठरी जो है ना बिल्कुल परतदार बनेगी, काफ़ी सारी लेयर्स बनेगी और खस्ता और करारी तो बनेंगी ही। तो इस तरीके से घोल करना, एक हम क्या करेंगे, घी का और आटे का एक घोल बनाकर रेडी कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके क्रीमी सा घोल बनकर रेडी हो जाएगा। अब आटे को चेक कर लेते हैं तो हमारा जो डो है वो भी रेडी हो चुका है। उसको दो पार्ट में डिवाइड कर लेंगे और ये आधा मैंने तोड़ कर रख लिया है और आधे को हम क्या करेंगे, कपड़े से ढक कर रख देंगे। अब सबसे पहला स्टेप आता है मठरी बनाने के लिए कि आपने क्या करना है, कोई लोई कोई पेड़ा नहीं बनाना, सिर्फ पूरी ताकत लगाकर इसको बेल लेना है, इसको पतला बेलना है, जितना बड़ा आप बेल सकते हैं आप, आपने बेल लेना है। तो मैंने इतना बड़ा बेल कर तैयार कर लिया है। अब जो हमने यहाँ पर घोल बनाया था ना घी का और आटे का, वो हम क्या करेंगे, इस पर अप्लाई करेंगे। आप चाहें तो हाथों की मदद से अच्छे से आपने अप्लाई करना है, सारे कोनों पर, बीच में कहीं से भी सूखा नहीं रहना चाहिए। इस घोल को आप लगा दें। ये हो गया। इसके बाद आपने क्या करना है, इसका एक रोल बनाना है, लंबा सा रोल बना लेंगे। ये देखिए इस तरीके से फोल्ड करते जाएंगे आटे को और इसका एक रोल बनाकर रेडी कर लेंगे। तो बस रोल बन गया, उसको थोड़ा सा हाथों से और घुमाएंगे इस तरीके से। फिर आपको लेना है एक नाइफ़ और इसके छोटे छोटे पीसेस जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ वीडियो में कट कर लेंगे।
अभी छोटे छोटे पीसेस जब कट हो जाएंगे ना तो उसको आपने हथेलियों से प्रेस करना है, इस तरीके से गोल शेप आ जाएगी। बहुत ही ईजी है, बस आप हथेलियों से सारे जो पीसेस हैं उनको प्रेस करके इस तरीके से गोल शेप में कर लें। तो इससे क्या हो जाएगा, आपके पास एक गोल लेयर वाली जो है ना मट्ठी बनकर तैयार हो जाएगी। आप चाहें तो इसको ऐसे भी फ्राई कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर ना वो तिकोन वाले नमक पारे टाइप जो मट्ठी आती है वो बना रहे हैं। तो मैंने यहाँ पर ना फिर अगेन वही घोल लगा दिया है और ये देखिए फिर इस तरीके से इसको क्या करेंगे, बीच में से फोल्ड कर देंगे और प्रेस करेंगे और फिर दोबारा से थोड़ा सा घोल लगा देंगे और फिर इसको एक ट्रायंगल शेप दे देंगे। ये देखिए इस तरीके से, और उंगलियों से थोड़ा सा प्रेस कर देंगे और फिर इसको हम थोड़ा सा बड़ा करेंगे, हल्का सा, बस आपने हल्का सा बेलना, ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं बेलना दोनों साइड से। और ये हमारी त्रिकोण शेप की मट्ठी बनकर तैयार है, जो कि बहुत ज़्यादा खस्ता और करारी बनेगी। ऑयल रख दिया है मैंने पैन के अंदर। ऑयल बिल्कुल मीडियम हॉट है, देखिए कितना छोटे छोटे बबल्स आ रहे हैं अभी। ज़्यादा गर्म तेल में आप डालेंगे तो ऊपर से कलर चेंज हो जाएगा, अंदर से मट्ठी जो है ना वो पकेंगी नहीं, फिर वो खस्ता करारी नहीं बनेगी। इस तरीके से बीच में थोड़ा सा आपने चलाना है, इनको थोड़ा सा हिलाना है इस तरीके से। और फिर आप देखेंगे थोड़ी देर बाद ना इनका कलर चेंज हो जाएगा, जैसे ही हल्का गोल्डन ब्राउन कलर आएगा हम इन्हें निकाल लेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से आपने इन्हें हाई फ्लेम पर बिल्कुल भी नहीं सेकना, लो टू मीडियम फ्लेम पर हम सारी मट्ठियों को सेक कर निकाल लेंगे। और पहले किसी छन्नी में निकालें ताकि एक्स्ट्रा ऑयल जो है ना वो मट्ठी में से निकल जाए और ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनकर तैयार होती हैं। तो ये देखिए मट्ठी बनकर रेडी हो चुकी हैं। अब इन्हें हम सर्व करेंगे। तो आप लुक और टेक्सचर देख ही सकते हैं, काफ़ी खस्ता और करारी बनकर तैयार हुई हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किया करें, शेयर किया करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। और आपको शाम के नाश्ते में मट्ठी के अलावा क्या खाना पसंद है कमेंट बॉक्स में आपने मुझे ज़रूर बताना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching this video.